Hello, welcome to this video tutorial. आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे Excel में किसी भी specific फाइल को ऑटोमेटिकली ओपन कैसे करते हैं। तो देखिए Excel में सपोज कर लीजिए कि आप कुछ फाइल्स के साथ डेली के डेली काम करते हो, जैसे दो फाइल्स हो गई, चार हो गई या छः हो गई, और आपको वन बाय वन करके इन फाइल्स को डेली के डेली ओपन करना पड़ता है। तो Excel में एक Option है जहाँ पे आप इन फाइल्स का पाथ दे देंगे और ऑटोमेटिकली जब भी आप Excel को ओपन करेंगे तो आपकी सारी फाइल्स एक साथ खुल जाएंगी। आपको बार-बार वन बाय वन करके फाइल्स को ओपन नहीं करना पड़ेगा। तो देखिए <clears throat> मेरे पास एक folder है यहाँ पे और मैं इन दो फाइल्स पे काम करता रहता हूँ। तो मैंने इन दोनों फाइल्स के लिए एक अलग से folder बनाया है प्रोजेक्ट फाइल्स का। आपके पास अगर चार फाइल्स हों, छः हों, जितनी भी हो, आप एक साथ अगर ओपन, जिनको आप एक साथ ओपन करना चाहते हो, जैसे ही आप Excel को ओपन करें तो उन फाइल के लिए आप अलग से folder बना देंगे। यहाँ पे आपने उसको जो भी फाइल्स हैं यहाँ पे आपने मूव कर दिया, चाहे वो दो हैं, चाहे चार हों, चाहे छः हों, ठीक है, सबको यहाँ पे मूव कर दिया। और उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे प्रोजेक्ट फाइल्स का जो ये folder है इसका पाथ को हमने कॉपी करना है। पाथ कॉपी करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और कॉपी एड्रेस, कॉपी एड्रेस पे क्लिक करेंगे। हमारा इस folder का जो पाथ है वो कॉपी हो गया। उसके बाद हम Excel में जाएंगे और Excel में जाने के बाद लास्ट में देखिए Option हमारे पास है, Option पे क्लिक करेंगे तो एक Excel Option का डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन होगा। हमने यहाँ पे Advance में जाना है और इसको नीचे को स्क्रॉल करना है। इसको नीचे को स्क्रॉल किया तो यहाँ पे एक Option हमारे पास है at startup open all files. तो उस folder को जो हमने कॉपी किया था, folder के पाथ को यहाँ पे हमने पेस्ट करना है। उसको पेस्ट करने के बाद यहाँ पे हमने इसको क्या करना है, ओके करना है और Excel को बंद कर देंगे। वैसे Excel को जब भी हम Excel खोलते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट बुक वन करके आती है फाइल्स, या यहाँ पे जैसे न्यू करके फाइल्स आती हैं, ठीक है, न्यू करके फॉर्मेट्स आते हैं हमारे पास। तो इसको हम बंद कर देंगे और यहाँ पे देखिए Excel को दोबारा ओपन करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे स्टार्ट पे जाएंगे और Excel को ओपन करेंगे। जैसे हमने Excel को ओपन किया तो देखिए हमारे पास ये दो फाइल्स ओपन हो गई जो हमने वहाँ पे, क्योंकि हमने वहाँ पे folder का पाथ दिया है, एक folder के अंदर जितनी भी फाइल्स होंगी ऑटोमेटिकली सारी खुल जाएंगी। यहाँ पे हमने इस folder के अंदर दो फाइलें दी हुई हैं तो दोनों फाइलें हमारी यहाँ पे खुल चुकी हैं। अगर हम एक फ़ाइल यहाँ पे और ऐड करेंगे, सपोज कर लीजिए कि हमने एक डाटा थ्री करके भी फाइल को ओपन कर दिया, डाटा थ्री करके एक फ़ाइल है, हमने उसको डाला और हम चाहते हैं कि वो भी इस folder में आए क्योंकि हम उसमें भी डेली काम करेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसको Excel को क्लोज कर दीजिए। अब यहाँ पे जाके दोबारा Excel खोलेंगे।
तो देखिए ये जो हमारी है, पहले दो फाइलें थी folder के अंदर, अब तीन हो गई हैं, तो तीन फाइलें हमारी खुल गई, वन टू एंड थ्री। तो एक छोटा सा वीडियो था कि किस तरीके से जो है ऑटोमेटिकली किसी भी specific फाइल को हम ओपन कर सकते हैं ऑटोमेटिकली Excel में। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट पे लिख सकते हैं। मिलते हैं अगली बार किसी दूसरे वीडियो में। Thanks for watching.